जय हिंद साथियों, आप देख रहे हैं सरकारी जॉब रिपोर्टर और हम बात कर रहे थे painter general आईटीआई 2020 की परीक्षा में आने वाले मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन की। चलिए क्वेश्चन के बारे में कुछ चर्चा करते हैं। दोस्तों, ये क्वेश्चन बहुत ही इम्पोर्टेंट हैं, चाहे वो फर्स्ट ईयर हो चाहे वो second year, mostly painter general के लिए ही क्वेश्चन ये हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर वन पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है, थिनर का रिमूव होना क्या कहलाता है? ऑप्शन है flash off zone, flash off part, flash off liquid, flash off binder. तो इसका राइट आंसर है ए, फ्लैश ऑफ जोन जिसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं, पेंट की चमक किसके किससे मापी जाती है? इसके ऑप्शन हैं pentometer, glass meter, finishing meter, shinometer. तो इसका राइट आंसर है ग्लास मीटर। दोस्तों, आपने वर्कशॉप में देखा होगा ग्लास मीटर से ही पेंट की चमक मापी जा सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, फोर्ड कप का डाया कितना होता है? Option one three point two M M, five M M या टू एम एम या फोर पॉइंट फोर एम एम। तो इसका राइट आंसर है option number D, four point four M M. Next question पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर है, ए बी एस क्या है? लकड़ी का एक प्रकार है या लोहे का एक प्रकार है या प्लास्टिक का एक प्रकार है या स्टील का एक प्रकार है? तो इसका right answer answer number C, plastic का एक प्रकार है। ए बी एस आप जानते होंगे, कुछ पाइप आते हैं इसके। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, जॉब से स्प्रे गन की दूरी कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन ए चार से पाँच इंच, पंद्रह से बीस इंच या सी आठ से छः इंच, चौदह से अट्ठारह इंच। तो इसका राइट आंसर है आंसर सी, आठ से छः इंच। स्प्रे जॉब से स्प्रे गन की दूरी, जब हम स्प्रे पेंटिंग करते हैं उसकी दूरी आठ से छः इंच होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, पेंट की विस्कोसिटी कितनी होती होनी चाहिए? ऑप्शन चार से पाँच सेकेंड, ग्यारह से तेरह सेकेंड या नौ से बारह सेकेंड या पंद्रह से अट्ठारह सेकेंड। तो इसका राइट आंसर है ग्यारह से तेरह सेकेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। पेंट की डीएफटी कितनी होनी चाहिए? सत्रह से अस्सी माइक्रोन या सौ से एक सौ बीस माइक्रोन या नब्बे से एक सौ दस माइक्रोन या एक सौ तीस से एक सौ पचास माइक्रोन। तो इसका राइट आंसर है आंसर सी माइक्रोन, नब्बे से एक सौ दस माइक्रोन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। स्प्रे गन की पेंटिंग कि, कितनी डिग्री में की जाती है? ऑप्शन साठ डिग्री, पैंतालीस डिग्री, एक सौ बीस डिग्री या एक सौ नब्बे डिग्री। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर, तो इसका राइट आंसर है आंसर डी नब्बे डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। स्प्रे गन से पेंट का प्रेशर कितना होता है? Option 2.4 kilogram centimetre square, 3.6 kilometre square, चार four point two kilogram centimetre square या 7.6 किलोग्राम सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसका राइट आंसर है answer A 2.4 kilogram centimetre square. Next question पे आते हैं। डिग्रीसिन क्या है? सतह से पेंट, पुरानी पेंट को हटाना, सतह से ऑयली चीज़ों को हटाना, सतह से जंग को हटाना या अपर कोट करना। इसका राइट आंसर है आंसर बी, सतह से आयलो ऑयली पेंटों चीज़ों को हटाना। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यदि पेंटिंग में दरार आ जाता है या सतह खींची हुई दिख रही है तो कौन सा दोष होता है? ऑप्शन चेकिंग, चेकिंग, ब्लीलिंग या ब्रीजिंग। इसका राइट आंसर है बी चेकिंग। जब दीवारों में दरार आ जाती है तो उसे चेकिंग कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यदि पेंट सूखने के लिए कुछ दिनों बाद पेंट का रंग उड़ जाता है तो उसे क्या कहते हैं? ग्रीनिंग, फ्लेकिंग, फेडिंग या डिलेमिशन। इसका राइट आंसर है आंसर सी fading. Next question पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह, एल्यूमिनियम सरफेस के लिए किस प्राइमर का प्रयोग किया जाता है? Option one plastic primer, etch primer या वॉश प्राइमर, डीको प्राइमर या एनिमल प्राइमर। तो इसका राइट आंसर है आंसर बी, इच प्राइमर या वॉश प्राइमर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, मेटेलिक पेंट में कौन सा दोष, कौन से पिगमेंट होते हैं? क्वेश्चन ऑप्शन लोहा सिलिकॉन कॉपर, लोहा copper aluminium, aluminium brass copper या सिलिकॉन कॉपर ब्रॉन्ज। तो इसका राइट आंसर है aluminium brass copper, answer C. Next question पे आते हैं, सॉल्ट स्प्रे टेस्ट का कहाँ और किसके लिए प्रयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर फाइव कह रहा है सॉल्ट सॉल्ट स्प्रे टेस्ट कहाँ और किसके लिए किया जाता है? ऑप्शन समुद्री उपकरणों के लिए, नमक का टेस्ट पता करने के लिए, स्प्रे गन का व्यास पता करने के लिए, या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है आंसर नंबर वन, समुद्री उपकरणों में इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों ये थे हमारे Painter General के कुछ मुख्य बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो परीक्षा में आने में हंड्रेड परसेंट इनका हाथ हो, हो सकता है। तो कृपया इस वीडियो को अंत तक देखें बिना स्किप किए, और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर ज़रूर करें। Thank you for watching.